जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से tayari karlo चैनल के ugc net jrf और tgt pgt के संपूर्ण प्रश्नोत्तरी में। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग वो सारी प्रश्नोत्तरी देखेंगे, वो सारे यूनिट से, सारे टॉपिक से प्रश्नोत्तरी देख रहे हैं जो कि हमारे परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। और दोस्तों अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं प्रश्नोत्तरी सीरीज़ की या फिर जो हमारी डिटेल्ड में क्लास चल रही है उसकी, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, वहां पे ugc net jrf और tgt pgt जून 2022 के नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें जाकर आप उन्हें देख सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप ugc net jrf और tgt pgt की तैयारी करना चाहते हैं तो दोस्तों मैं कहूँगा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लें। यहाँ पे हम इस चैनल पे वो सारा टॉपिक, सारे कंटेंट देखने वाले हैं, सारी यूनिट से प्रश्नोत्तरी करने वाले हैं जो कि हमारे ugc net jrf और tgt pgt में पूछी जा सकती है। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर मेरी कोई भी क्लास अगर आप देख रहे हैं तो आप सबसे पहले पेन और कॉपी लेकर बैठा करें ताकि आप अपने स्वयं के नोट्स बना सकें और स्वयं के नोट्स ही परीक्षा में सबसे महत्वपूर्ण नोट्स होते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने प्रश्न की। प्रश्न है, बगियान बसंत बसेरो कियो, बसिए ते ही त्यागी तपाइए ना, दिन काम कुतूहल के जो बने तिन बीच वियोग बुलाइए ना। ये पंक्ति है और प्रश्न पूछ रहा है कि उपर्युक्त काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन है। ऑप्शंस दिया हुआ है प्रताप नारायण मिश्र, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, ठाकुर जगमोहन सिंह और भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन की कुछ रचनाएं हैं जीर्ण जनपद, मयंक महिमा, वर्षा किंतु, वर्षा बिंदु, आनंद अरुणोदय, अलौकिक लीला। ठीक है, ये बद्री नारायण चौधरी प्रेम जन, प्रेमघन की कुछ रचनाएं। फिर अगला प्रश्न है कि आज रात इससे परदेसी चल कीजिए विश्राम यहीं, जो कुछ वस्तु कुटी में मेरे ग्रहण संकोच नहीं। प्रस्तुत काव्य पंक्तियों के रचनाकार निम्नलिखित में से कौन है? अंबिका दत्त व्यास, श्रीधर पाठक, राम नरेश त्रिपाठी या फिर अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। सही उत्तर है श्रीधर पाठक, ऑप्शन बी। 1886 ईस्वी में श्रीधर पाठक द्वारा गोल्ड स्मिथ की रचना हरमिट का खड़ी बोली हिंदी में अनुवाद एकांतवासी योगी के नाम से किया गया था। ठीक है, यह पंक्ति इसी रचना से अवतरित है।
अगला प्रश्न है, इसमें भी पंक्ति दी हुई है। किसिंग पुंज से फुली रहे सु लगी उर्दौ जू वियोग तिहारे, मातो फिरे ना घिरे अबलानी पै जान मनोजियों डारत मारे। हवय अभिलाषनी पात निपात कढ़े ही सूल असा उसांसनी डारे, हैं पतझार बसंत दुहूं घन आनंद एक ही बार हमारे। प्रश्न पूछ रहा है, इन पंक्तियों में भावाभिव्यंजना के कौन-कौन से रूप व्यक्त हुए हैं? उक्ति वैचित्र, उक्ति चमत्कार, उक्ति विपर्यय और उक्ति सदृश्यता। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो है उक्ति वैचित्र, उक्ति चमत्कार और उक्ति विपर्यय, ये गलत है। तो ए बी सी, तो यहाँ पे ऑप्शन बी में सही है ए बी सी। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न में ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से किसका संबंध रामधारी सिंह दिनकर से है। रामधारी सिंह दिनकर जी से संबंध पूछ रहा है इस प्रश्न में। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं जिसमें से कामाध्यात्मा, कामाध्यात्म की समस्या ये भी है, पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध का, भारत चीन युद्ध का क्या है युगीन संदर्भ, ये भी सही है, युद्ध दर्शन ये भी सही है, सुधारवाद ये नहीं है। तो यहाँ पे ए बी सी के तौर पे ऑप्शन सही है, तो हमारा दोस्तों यहाँ पे सही हो जाएगा option B, A B C. कामाध्यात्म की समस्या, पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध का युगीन संदर्भ, युद्ध दर्शन। ठीक है, अब देखिए कामाध्यात्म की समस्या क्या है, ये रचना है उर्वशी। ठीक है, संबंध प्रसंग है ये यहाँ पे दिया हुआ है, और ये जो रचना है उर्वशी है। पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध का युगीन संदर्भ ये किसमें है, ये परशुराम की प्रतीक्षा में है। फिर दिया हुआ है युद्ध दर्शन, ये युद्ध दर्शन कुरुक्षेत्र हुंकार रश्मि रथी में वर्णित है, दिखाया गया है, संदर्भ है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा सही हुआ। फिर अगला प्रश्न दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किनका संबंध सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय से है। तो यहाँ पे दिया हुआ है आत्मचेतस, बिल्कुल है, विचार कविता इसका नहीं है, बावरा अहेरी इसका है, जापानी लोक कथा का रचनात्मक उपयोग ये भी है, ए सी डी।
A C D option D यहाँ पे सही है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का संबंध आत्मचेतस चिंता नदी के द्वीप रचना में, बाबरा अहेरी सूर्य को समर्पित कृति बावरी अहेरी से तथा जापानी लोक कथा का रचनात्मक उपयोग असाध्य वीणा से है, जबकि विचार कविता से अज्ञेय का संबंध नहीं है। अब प्रश्न पूछ रहा है hindi sahitya की गद्य विधाओं से, जिसमें नाटक, उपन्यास, कहानी, निबंध तथा आलोचनाओं से संबंधित प्रश्न पूछेंगे। तो प्रश्न है, बर्बरता की पहली सीढ़ी से सभ्यता की अंतिम सीढ़ी तक युद्ध मनुष्य जाति का साथ देता है, यह कथन किस निबंध से उद्धृत है? ऑप्शन है उत्साह, युद्ध और नारी, जीवन का व्यवसाय, मजदूरी और प्रेम। सही उत्तर है ऑप्शन बी, युद्ध और नारी। महादेवी वर्मा द्वारा लिखित यह निबंध है। महादेवी वर्मा द्वारा लिखित निबंध युद्ध और नारी में यह उल्लेख है, बर्बरता की पहली सीढ़ी से सभ्यता की अंतिम सीढ़ी तक युद्ध मनुष्य जाति का साथ देता है। उत्साह निबंध के लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, जबकि मजदूरी और प्रेम निबंध के लेखक अध्यापक पूर्ण सिंह हैं। फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कहानी में अति व्यस्त कामकाजी आदमी की असंतुष्ट पत्नी को विषय वस्तु बनाया गया है? तो वो है, हमने लास्ट ईयर जो क्लासेस की थी उसमें हमने इसको पढ़ा था, ग्रामोफोन का रिकॉर्ड। ये रचना है जो कि जैनेन्द्र कुमार की है। तो जैनेन्द्र कुमार द्वारा लिखित कहानी ग्रामोफोन का रिकॉर्ड में अति व्यस्त कामकाजी आदमी की असंतुष्ट पत्नी को विषय वस्तु बनाया गया है। जैनेन्द्र कुमार की कुछ प्रमुख कहानियां हैं नीलम देश की राजकन्या, बाहुबली, दृष्टिकोण, पाजेब, फांसी, वातायन, पत्नी, कैदी, जानवी, मास्टर जी आदि। फिर प्रश्न दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किस उपन्यास में रईस साहूकार मदन मोहन के अंग्रेजी सभ्यता की नकल और अपव्यय की कथा है? तो जो दोस्तों, जो 2021 में जो एग्जाम हुआ था 26 दिसंबर को, उसमें भी कुछ ऐसे ही प्रश्न पूछे गए थे। क्या है कि डिटेल्ड में प्रश्न पूछा था, तो लोगों क्या है कि डिटेल्ड में उतना लोगों ने पढ़ा नहीं, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर करते रहे करते रहे करते रहे, तो उस हिसाब से उनके कुछ प्रश्न छूट गए। ठीक है, हालाँकि पेपर सही आया था, उतना कठिन या इजी नहीं कहा जा सकता है, नॉर्मल पेपर था, फिर भी डिटेल्ड में अब क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ऑप्शंस दिया हुआ है नूतन ब्रह्मचारी, परीक्षा गुरु, आदर्श दंपति, प्रणयिनी प्रणय। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन बी, परीक्षा गुरु।
लाला श्रीनिवास दास द्वारा लिखित परीक्षा गुरु अठारह ईस्वी उपन्यास में रईस साहूकार मदन मोहन के अंग्रेजी सभ्यता की नकल और अपव्यय की कथा है। जबकि नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास बालकृष्ण भट्ट का है, आदर्श दंपति उपन्यास लज्जाराम मेहता का है एवं प्रणयिनी परिणय उपन्यास के लेखक किशोरी लाल लाल गोस्वामी है। फिर अगला प्रश्न है, पर्णदत्त जयशंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्र है? पात्र भी पूछता है, नाटकों के, कहानियों के, उपन्यासों के। तो पर्णदत्त जो है वो जयशंकर प्रसाद के स्कंद गुप्त नाटक का पात्र है। पर्णदत्त जयशंकर प्रसाद के स्कंदगुप्त नाटक का पात्र है। स्कंदगुप्त 1928 ईस्वी में प्रकाशित एक ऐतिहासिक नाटक है। तो देखिए स्कंदगुप्त किस प्रकार का नाटक है? ऐतिहासिक नाटक है। तो ये इस तरह के भी प्रश्न भी पूछता है। अब यहाँ पे नाटक दिए हुए हैं और उसके प्रमुख पात्र। कल्याणी परिणय, इसके जो प्रमुख पात्र हैं वो कल्याणी, चंद्रगुप्त और सेल्यूकस। फिर है राज्यश्री, इसके पात्र हैं हर्ष, चीनी यात्री हेनसांग। स्कंदगुप्त, इसके पात्र हैं पृथ्वीसेन, भट्टारक, बंधुवर्मा, महादंडनायक, पुरु गुरु गुप्त, स्कंदगुप्त। फिर है अजात शत्रु, इसके प्रमुख पात्र हैं मगध, कौशल और कौशंबी के तीन परिवार, अजात शत्रु। फिर अगला प्रश्न है यहाँ पे कि हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी आलोचना ग्रंथ के लेखक कौन है? तो सही उत्तर है नंद दुलारे वाजपेयी जी, ऑप्शन बी। हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी नामक आलोचना ग्रंथ के लेखक नंद दुलारे वाजपेयी हैं और इनके आलोचनात्मक ग्रंथ हैं आधुनिक साहित्य दो, आधुनिक साहित्य सॉरी साहित्य का आधुनिक युग, आधुनिक साहित्य सृजन और समीक्षा, रीति और शैली, नया साहित्य नए प्रश्न। फिर शांति प्रिय द्विवेदी के प्रमुख आलोचनात्मक ग्रंथ हैं सामयिकी और हमारे साहित्य निर्माता और तीसरा है संचारिणी। उसी प्रकार रेमीचंद्र जैन के प्रमुख आलोचनात्मक ग्रंथ हैं रंग दर्शन, अधूरे साक्षात्कार और तीसरा है साहित्य की समीक्षाएं। फिर अंत में है शिवदान सिंह चौहान के प्रमुख आलोचनात्मक ग्रंथ हैं प्रगतिवाद, साहित्य की परख, आलोचना के मान, हिंदी साहित्य के 80 वर्ष, ये प्रश्न पूछा गया था। और पांचवा है साहित्यानुशासन।
फिर अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन-कौन प्रेमचंद की कहानियों के पात्र हैं? यहां पे कौन-कौन है जो प्रेमचंद की कहानियों के पात्र हैं? लहना सिंह ये नहीं है। फिर है पंडित बुद्धिराम, ये है। अमीना ये भी है। सुनन्ना ये नहीं है। तो बी और सी, तो बी और सी ऑप्शन बी में ही है, तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, पंडित बुद्धिराम ये बूढ़ी काकी है। पंडित जो बुद्धिराम है ये बूढ़ी काकी कहानी के पात्र हैं और जैसा कि हमने अभी देखा कि प्रेमचंद की ही कहानी है ये। दूसरा है अमीना, ये ईदगाह नामक कहानी थी प्रेमचंद की, तो ये प्रेमचंद की कहानी का ही पात्र है। बुद्ध पंडित बुद्धिराम और अमीना ये प्रेमचंद की कहानियों के पात्र हैं। पंडित बुद्धिराम बूढ़ी काकी कहानी के पात्र हैं और अमीना ईदगाह के। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है लहना सिंह, ये उसने कहा था कहानी है किसकी? चंद्रधर शर्मा गुलेरी की, उसके पात्र हैं ये। और सुनंदा दिया हुआ है, ये पत्नी नाम की कहानी है और जिसके रचनाकार हैं जैनेन्द्र। ठीक है, तो ये उनके पात्र हैं। फिर अगला प्रश्न दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से प्रेमचंद के उपन्यासों के पात्र हैं। फिर से प्रश्न पूछा है, निम्नलिखित में से प्रेमचंद के उपन्यासों के पात्र हैं कौन से हैं? कृष्णचंद हैं, सोफिया है, हरि प्रसन्न ये नहीं है, गजाधर ये भी है। तो ए, बी और डी, तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, ए, बी और डी। कृष्णचंद्र, सोफिया तथा गजाधर तीनों प्रेमचंद के उपन्यासों के पात्र हैं। कृष्णचंद उपन्यास है सेवा सदन और प्रेमचंद्र जी का ये उपन्यास है, इसके पात्र हैं। सोफिया ये रंगभूमि उपन्यास के पात्र हैं, रचनाकार प्रेमचंद जी हैं। हरि प्रसन्न ये सुनीता उपन्यास नामक उपन्यास है जिसके रचनाकार जैनेन्द्र हैं। और गजाधर ये सेवा सदन उपन्यास है जिसके पात्र हैं और रचनाकार हैं प्रेमचंद। फिर प्रश्न है, ये है प्रश्न कि निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध संग्रह है कौन सा है? यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं। आलोक पर्व ये नहीं है, माटी हो गई सोना ये है, विचार और वितर्क ये भी है, और कुछ उथले कुछ गहरे ये नहीं है। तो बी और सी, ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा।
आलोक पर्व तथा विचार और वितर्क निबंध संग्रह हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित हैं। इनके अन्य निबंध हैं अशोक के फूल, कल्पलता, कुटज, साहित्य सहचर, मध्यकालीन धर्म साधना। जबकि माटी हो गई सोना ये निबंध कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का है तथा कुछ उथले कुछ गहरे निबंध इंद्रनाथ मदान जी का है। फिर अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से नाटक प्रेमचंद द्वारा रचित हैं? कौन कौन से नाटक प्रेमचंद द्वारा रचित हैं? डिक्टेटर ये तो नहीं है, संग्राम ये है, बड़े खिलाड़ी ये नहीं है, प्रेम की वेदी ये है। तो बी और डी, तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, बी और डी ये प्रेमचंद द्वारा रचित नाटक हैं। संग्राम तथा प्रेम की वेदी नाटक के रचयिता प्रेमचंद हैं। इनका एक अन्य नाटक है करबला, जबकि डिक्टेटर तथा नए खिलाड़ी की रचना प्रेमचंद ने नहीं की है। फिर अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पे प्रश्न ये पूछ रहा है कि इस ये किस एरिया से प्रश्न पूछ रहा है। तो सबसे पहले जो एरिया है वो हिंदी साहित्य के लघु गद्य विधाओं से है, जिसमें जीवनी, आत्मकथा और रिपोर्ताज सम्मिलित है। तो इसमें से जो प्रश्न पूछ रहा है वो ये है कि आवारा मसीहा किसके जीवन पर आधारित है? किसके जीवन पर आधारित है? शरद चंद्र, बंकिम चंद्र, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर विभूति भूषण बंदोपाध्याय। तो आवारा मसीहा जो है वो शरद चंद्र के जीवन पर आधारित है। ऑप्शन ए यहां पे हो जाएगा शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। ठीक है, ये शरद चंद्र चट्टोपाध्याय के जीवन वृतांत का वर्णन इसमें प्रस्तुत किया गया है। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचनाएं दलित आत्मकथाएं हैं? दलित आत्मकथाओं के बारे में पूछ रहा है। तो यहाँ पे अपने अपने पिंजरे ये है, मुड़ मुड़ कर देखता है नहीं है, मेरी पत्नी और भेड़िया ये है, गर्दिश के दिन ये नहीं। तो बी, अरे सॉरी ए और सी, तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। अपने अपने पिंजरे ये मोहनदास नैमिषारण्य की रचना है एवं मेरी पत्नी और भेड़िया ये धर्मवीर, डॉक्टर धर्मवीर की रचना है। दोनों आत्मकथाएं दलित आत्मकथाएं हैं, जबकि मुड़ मुड़ कर देखता हूं ये राजेंद्र यादव एवं गर्दिश के दिन ये कमलेश्वर दोनों की आत्मकथाएं हैं, जो कि दलित आत्मकथाएं नहीं हैं। तो दलित आत्मकथाएं हैं अपने अपने पिंजरे और मेरी पत्नी और भेड़िया। तो दोस्तों यहीं पे ये वीडियो समाप्त करते हैं। आगे के प्रश्नों को आगे की वीडियो में लेकर आएंगे। इस वीडियो को देखने समझने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।